Rajasthan लोक सेवा आयोग की ओर से डमी और अयोग्य कैंडिडेट्स को रोकने के लिए सभी परीक्षाओं में बड़े बदलाव किए गए हैं। अब rpsc की भर्ती परीक्षाओं में फॉर्म भरने से पहले कैंडिडेट्स को अपना आधार अपडेट करना होगा, यानी कि आधार कार्ड तीन साल पुराना है तो वह फॉर्म के लिए नहीं चलेगा, नए फोटो के साथ उसे अपडेट करना होगा। इसके अलावा फॉर्म भरने से लेकर इंटरव्यू तक कैंडिडेट को एक ही फोटो काम में लेनी होगी। इस फोटो पर डेट लिखी होना भी जरूरी होगी।